मंत्री योगी आदितनाथ गुरकपुर के माराडा प्रताप इंटर कॉलेज में एक रैली को संबोधित करेंगे इस रैली में बीज़पी प्रदेश अद्यक्ष सुतंदेव सिंग के साथ ही मद्यव प्रदेश के पूर मोख्य मंत्री शिवरास सिंग चोहान भी शामिल है वही इस रैली में हजारों की संख्या में लोगों के पहुचने की उमीद है बता दें कि जहां एक और सी एक को लेकर अलग अलग जगा विरुद प्रदेशन चल रहा है वहीं दूसरी और बीज़पी ने सी एक को लेकर फैले भ्रम को दूर करने के लिए पूरी ताकत जोगती है और इसी क्रम में गुरखनाट प्रांट में यह रैली की जा रही है बताती चले इसे रैली में दस हजार से ज़ादा लोगों को निमंतरन बेजा गया है इतना ही नहीं बीज़पी के कारे करता और नेता खुद घर-घर जाकर लोगों को CA کے بارے میں بتا رہے ہیں और उन्हें इस्रेली में आने के लिए आमंत्रित कर वे हैं गुरकपुर के साथ ही साथ पुरवान्चल के विकास को गती देने वाले गुरकपुर लिंक एक्सप्रिस वे के लिए अपनी जमीन देने वाले किसानों को मुख्यमंत्री योगी आदितनात ने गीड़ा में समानित किया समानित के गए किसानों में गुरकपुर, अमेजकर नगर, आजमगर, संतकभीर नगर के किसान शामिल रहे 40 किसानों को मुख्यमंत्री ने अपने हाथों से समानित किया इस मौके पर मुख्यमंत्री योगी आधितनात ने किसानों को धन्यवाद देते हुए कहा कि उन्होंने विकास के एक बड़े काम में स्तायोग दिया है प्रदेश में बन रहे तीन एक्स्प्रिस वे से छेत्र का विकास होगा इस वर्ष के अन्तक हमारा प्यास होगा कि प्रवाण्चल एक्स्प्रिस वे मुख्यमंत्र को हम यातायात के लिए खोले इसके साथ ही सियम योगी ने कहा कि जमीन देने वाले किसानों के पुर्वजों की अंतरात्मा को भी इस बात की संतुस्टी होगी कि हमारी पुर्वजों की भूमी पर अच्छा कारे हो रहा है जब भी हमें विकास के लिए भूमी के आवशक्ता पड़ेगी किसान की और देखना पड़ेगा और इसकी शिरुवात हमें जेवर में देखने को मिली जेवर में एशिया के सबसे बड़े एरपोर्ट के लिए तीन हजार हेक्टर भूमी किसानों ने सिर्फ दोगुने रेट पर जमीन हमें उपलब्द करा दी